तो नेचर ऑफ जॉब, कौन सा काम आपको करना है, तो किस प्रकार का परमिट आपको लगेगा, इक्विपमेंट वहां पे कौन-कौन से इस्तेमाल होंगे वहां पे, time limitation is the most important factor कि कितने टाइम पीरियड के अंदर आप वो काम खत्म करोगे, तो उसका भी स्पेसिफिकेशंस की दिया गया होता है Work Permit के अंदर। बाद में पर्सनल इन्वॉल्व, यानी कि वो काम करने के लिए कितने बंदे इन्वॉल्व होंगे, काम करने के लिए कितने बंदे इन्वॉल्व होंगे उसके बारे में भी वहां पे लिखा गया होता है। तो ये था आपका सिंपल या basic knowledge about Work Permit. अभी Work Permit की डेफिनेशंस के बारे में बात करें उसको कि Work Permit है क्या, तो Work Permit एक रिटर्न डॉक्यूमेंट है, रिटर्न डॉक्यूमेंट रिकॉर्डेड, यहां पे एक वर्ड है recorded. Work permit to work is a written document writes by shift in charge. अभी आपको वर्बली कोई भी परमिशन देता है कि ये भाई हाँ ये काम कर लो, आपको ये इतने टाइम के अंदर ये काम खत्म करना है, तो उसके डिसएडवांटेजेस क्या होंगे कि कौन बंदा काम करता है, किसको काम दिया था उसके बारे में कोई नॉलेज नहीं है, कितने टाइम में खत्म करेगा उसका कोई स्पेसिफिकेशन नहीं है, किस बंदे ने आपको काम पे रखा था उसका भी कोई जिक्र नहीं है, कौन बंदा वहां पे परफॉर्म करने वाला है, कौन सी थर्ड पार्टी वहां पे काम करने वाली है उसका भी कोई उल्लेख नहीं है। तो न करे नारायण की ऐसे केसेस के अंदर वहां पे कोई ऐसे दुर्घटना घटती है तो who is the responsible person for that matter, कौन रिस्पॉन्सिबल होगा? और जब तक लिखित में नहीं है तब तक तो कोई रिस्पॉन्सिबल नहीं है, जो वर्बल है वो वर्बल, लेकिन वहां पे ठोस सबूत होगा कि हाँ यही ऑथोराइज्ड पर्सन्स ने मुझे काम करने के लिए यहां पे परमिशन दिया है, ऐसा उसने लिखित में लिखा होगा, तो ऐसे इंसिडेंट्स के टाइम पे, वैसी दुर्घटना के टाइम पे वहां पे सिनोप्सिस करने के लिए वो बहुत ही आसान हो जाएगा, या उसका इन्वेस्टिगेशंस के अंदर बहुत ही आसान हो जाएगा। अभी ये Work Permit इश्यू कौन करता है, इश्यूअर कौन है, रिसीवर कौन है और परफॉर्मर कौन है, वो भी बहुत बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है कि मेरे घर पे कुछ काम है, एज ए एग्जांपल मेरे घर पे कुछ काम है, तो काम क्या है वो मुझे पता है, जो काम करने वाला बंदा है उसको पता नहीं है। तो डेफिनेटली वो काम मुझे ही बताना पड़ेगा कि मेरे घर पे ये काम है, आपको ये काम खत्म करना है, इतने टाइम में खत्म कर देना है। तो सेम वही का वही सिस्टम इंडस्ट्री में भी लागू होता है कि जिस प्लांट में काम है वो प्लांट का इंचार्ज रहेगा, वही आपको परमिशन देगा कि हाँ ये मेरे प्लांट के अंदर ये काम है और आपको करना है। और ये जब लिखित में देता है वो किसको देता है? जो इश्यू करने वाला है वो किसको देता है? रिसीवर को, यानी कि जो पर्टिकुलर एजेंसीज होती है। मान लो कि वहां पे कुछ आपको मेंटेनेंस का काम देना है प्रोसेस प्लांट का, तो वो डेफिनेटली वो मेंटेनेंस इंजीनियर को देगा, मैकेनिकल इंजीनियर को देगा, यानी मैकेनिकल डिपार्टमेंट को हैंड ओवर करेगा वो कि ये मेरे रिस्पॉन्सिबल पर्सन प्लांट इंजीनियर है, लेकिन पर काम करने वाला बंदा कौन है? मेंटेनेंस वाला है। तो रिसीव कौन करेगा? मेंटेनेंस के इंजीनियर, जो आपके इंडस्ट्री में जो मैकेनिकल मेंटेनेंस वाले बंदे हैं वो लोग उसको रिसीव करेंगे। अभी वो काम करने के लिए मेंटेनेंस इंजीनियर ने कोई थर्ड पार्टी हायर की करके रखी है, तो वो मेंटेनेंस वाला इंजीनियर जो है वो काम किसको देगा? एक थर्ड पार्टी वाला जो रिगर होगा या कोई फिटर होगा उसको वो काम देगा। तो यहां पे जो काम करने वाला बंदा क्या हुआ? परफॉर्मर हुआ, ठीक है। तो ये आपको सिंपल डेफिनेशन से कि उसका एडवांटेजेस क्या है वो आप भली भांति समझ सकते हो आप कि दुर्घट आपके वर्क प्लेस के ऊपर कोई दुर्घटना होती है उस तो उसके टाइम पे आपको जांच पड़ताल करने में भी आसानी रहेगी। और दूसरा एक मेन एडवांटेजेस क्या है कि जो हम पहले भी लेक्चर्स के अंदर पढ़ चुके हैं कि हजार्स को आइडेंटिफाइड करना काम करने से पहले, तो वर्क परमिट सिस्टम जब बनाया जाता है तो पहले पूरे का पूरा जो आपका वर्क प्लेस है, आपका कार्य करने का जो स्थल है, उसको हजार्ड फ्री बनाया जाता है। वहां पे अनवांटेड चीजें जो थे, अनवांटेड ऑब्जेक्ट्स थे, उसको हटाया जाता है वहां से। जो काम करने के लिए जो चीजें लगती है वो वहां पे पहले से रखी जाती है, और जो ना काम की चीज है वहां से हटाने का प्रोसेस, यानी कि ऑलमोस्ट क्या हुआ कि आपका वर्क प्लेस हजार्ड फ्री हो जाएगा और आप बेटर तरीके से काम करने के लिए क्या मिलेगा आपको? वो फ्रीडम मिलेगी। और फ्रीडम मिलेगी काम करने के लिए तो डेफिनेटली आप इंजरी से बच जाओगे, आपकी जान हानि से आप बच बच पाओगे, आपका प्रॉपर्टी डैमेज होने से बचेगा। और साथ साथ में पहले से मैं कहते आया हूं, गॉड की ओर से मिला मुफ्त में हमको जो उपहार है एनवायरनमेंट का, वो भी बच जाएगा। तो वर्क परमिट सिस्टम को हम इन शॉर्ट कहेंगे तो वो हजार्स को आइडेंटिफाई करके इसको रिमूव करने की प्रोसेस भी बोल सकते हैं।
क्योंकि जब मेरे घर पे, मैंने पहले एग्जांपल दिया कि मेरे घर पे कुछ काम है तो वो काम करने के लिए जगह तो मुझे साफ करके देना पड़ेगा ना पहले। वहां पे जो काम की चीज नहीं है वो मुझको हटा के देना पड़ेगा, जो भी रिसीवर जो परफॉर्मर है उसको। तो सेम सिस्टम इंडस्ट्री में भी वही लगता है कि जो स्विफ्ट, जो प्लांट का जो इंजीनियर है या प्लांट का जो इंचार्ज है वो आपको हजार्ड फ्री प्लेटफॉर्म देगा वहां पे, यानी कि आप काम करने के लिए आपको निमंत्रण देगा, उसके पहले वो सारे के सारे हजार्स को वहां से हटा देगा। बहुत सारे बंदे लोग का एक जनरल क्वेश्चन होता है कि Work Permit इश्यू कौन करता है, तो आमतौर पे क्वेश्चन उभर के आता है कि सेफ्टी डिपार्टमेंट के अलावा कौन हो सकता है, लेकिन that is wrong. Safety department एक मेंटर के तौर पे काम करता है। वहां पे सेफ्टी इंजीनियर आता है, वहां पे लोकेशंस को देखता है कि सही में यहां पे काम करने के लायक ये जगह है या नहीं। सब मानो कि वह काम करने के लिए सही प्लेटफॉर्म है, हजार्ड फ्री एटमॉस्फेयर हो गया है वहां पे, आपका वर्क प्लेस बहुत ही नीट एंड क्लीन है, प्रॉपर हाउस कीपिंग किया हुआ है, सारे के सारे चीजें इन ऑर्डर प्लेस के अंदर है, तब जाके सेफ्टी इंजीनियर उसके ऊपर आपको परमिशन देता है कि हाँ, कि हाँ ये प्लांट के अंदर आप काम कर सकते हो, परफॉर्मर भी सेफ है और प्लांट भी सेफ है। तो ये आपके माइंडसेट से चेंज करना है कि safety department work permit issue करता नहीं, लेकिन Work Permit इश्यू कौन करता है? जो भी रिस्पेक्टिव प्लांट है वो प्लांट का इंचार्ज Work Permit इश्यू करता है। ठीक है, तो आपको ये बात समझ में रख, आ, आ गई होगी। और keep in your mind always, जब जब आप यहां से पढ़ने के बाद बाहर जाओगे इंडस्ट्रीज के अंदर, तब आपके माइंड के अंदर ये क्वेश्चन बार बार होना, होना नहीं चाहिए और आपको ये पता होना चाहिए, ताकि अगला वाला कोई बंदा आपको पूछता है who is the responsible for work permit, तो आपके पास तुरंत ही ऑन the spot answer आना चाहिए, plant respective plant incharge is the issuer, is respective plant incharge is responsible for issuing work permit. Is that clear? I hope कि ये समझ में आया होगा। उसके बाद आ-, आगे देखते हैं हम safety personnel permitting the work in the specific time, location, issue, receiver और परफॉर्मर एजेंसीज। जब पूरे का पूरा Work Permit फॉर्मेट जो है, जो रिकॉर्डेड, अ, रिटर्न डॉक्यूमेंट है, उसको फिलअप करते हैं तब लगता है कि इश्यू कौन किया, हाँ रिस्पेक्टिव एक्स प्लान ने ये किया। उसके बाद वहां पे मेंशन किया जाता है हु इज द रिसीवर, तो मेंटेनेंस इंजीनियर को रिसीवर बना दिया। बाद में वहां पे कौन से थर्ड पार्टी काम करने वाली है तो वो परफॉर्मर का नाम लिख दिया। बाद में वो लोकेशन लिखा जाता है वहां पे, वो कौन से एग्जैक्ट लोकेशन पे कहां पे काम होने वाला है, कौन से लोकेशन पे काम होगा वो, कि ये प्रीमाइसिस के ये कोने के अंदर ये प्लांट है, ये प्लांट के अंदर ये फ्लोर के ऊपर हमारे काम करना है, वो एग्जैक्ट लोकेशन वहां पे लिखा जाता है। उसके बाद वहां पे टाइम ड्यूरेशन भी बताया जाता है कि कितने टाइम से कितने टाइम तक आपको काम करने की अनुमति दी गई है, ठीक है। उसके बाद पूरे चेकलिस्ट पॉइंट होते हैं परमिट्स के अंदर कि वहां पे कितने बंदे इन्वॉल्व होंगे, वहां पे किस टाइप का काम करना है, कितनी हाइट पे काम करना है, वहां पे आपका कौन सा सेफ्टी बेल्ट लगेगा कि नहीं लगेगा, वहां पे एक्सटिंग्विशर की आवश्यकता है कि नहीं, वगैरह वगैरह। ये यानी कि सारे के सारे चेक्स पॉइंट, चेकिंग पॉइंट वहां पे फिलअप किए जाते हैं और वो सारे के सारे फिल करने के बाद सेफ्टी इंजीनियर को बुलाया जाता है या मेंटेनेंस इंजीनियर और मेंटेनेंस इंजीनियर को भी बुलाया जाता है और परफॉर्मर को भी बुलाया जाता है और फायर इंजीनियर्स को भी बुलाया जाता है। मान लो कि वहाँ पे हॉट वर्क हो रहा है तो वहाँ पे एक्सटिंग्विशर की अवेलेबिलिटी होना चाहिए। In case of big fire तो वहाँ पे पानी का प्रावधान होना चाहिए, वहाँ पे हाइड्रेंट लाइन का प्रोविजन होना चाहिए। मान लो कि वहाँ पे कुछ एक्सकवेशन का काम चल रहा है तो वहाँ पे सिविल इंजीनियर भी को भी बुलाना पड़ेगा ताकि वहाँ पे अंडरग्राउंड कोई लाइन जाता है कि नहीं वो भी देखना पड़ेगा। तो ये सब इन्वॉल्वमेंट की बात है, कौन कौन इन्वॉल्व रहता है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, वन बाय वन परमिट देखेंगे उसके साथ, ठीक है। तो I hope कि ये डेफिनेशंस आपके माइंड में है अभी, और याद रहे कि एक रिकॉर्डेड रिटर्न डॉक्यूमेंट है। तो जनरल Work Permit की पहले बात करते हैं हम। General Work Permit, who is the issuer, यानी कि कौन इश्यू करता है जनरल Work Permit, यानी कि आपके प्रीमाइसिस के अंदर छोटा मोटा काम करना होता है वो जनरल वर्क में गिना जाता है। परमिट के कोई क्लासेस नहीं है, that is the types of permit. Industrial safety के अंदर परमिट के कोई क्लास बताए गए नहीं है, ना तो उसका कोई कलर कोडिंग है या ना तो उसका कोई क्लास है, लेकिन उसके टाइप्स के बारे में ऑर्गेनाइजेशन डिफाइन करती है कि उसको कौन से कैटेगरीज में आपको रखना है। तो यहाँ पे जनरल Work Permit जो कुछ भी छोटा मोटा काम होता है, यानी कि वो टेक्नीशियन लेवल तक वो काम हो सकता है, टेक्नीशियन उसको के ऊपर काम करने के लिए एबल है। जो टेक्नीशियन लेवल के ऊपर जितने भी काम है वो सब कौन से काम परमिट में आएंगे, जनरल Work Permit का, ठीक है। तो यहां पे जो जनरल Work Permit है उसका इश्यूअर कौन हुआ, रिस्पेक्टिव प्लांट का टेक्नीशियन। जो भी आपका प्रोसेस प्लान है वो प्रोसेस प्लान में काम करने वाला टेक्नीशियन लेवल का बंदा, या तो फिर उसके ऊपर के सभी, यानी कि लोअर लास्ट स्टेज कौन सा होगा, टेक्नीशियन का होगा। तो ये जनरल Work Permit इश्यू कौन करता है, टेक्नीशियन इश्यू करेगा। Is that clear? उसके बाद देखते हैं हम हाँ, उसका जनरल Work Permit का time duration, general Work Permit आपको मानो कि अभी 9 बजे से लेके 5 बजे तक की अनुमति दी गई है आपको, लेकिन हो सकता है कि वहां पे वो काम आपका खत्म नहीं होता है। तो Work Permit कैसे क्लोज करते हैं उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। मानो कि हमने 9 बजे से Work Permit इश्यू किया, जो भी परफॉर्मर उसने काम करके वो काम 12 बजे खत्म कर दिया, तो 12 बजे जब ख-, काम खत्म होगा तब क्या होगा कि वो सीधा काम करने के बाद जो ऑथराइज्ड पर्सन है, जो रिस्पेक्टिव पर्सन जो था जिसने आपको अनुमति दी थी, उसके पास जाएगा, उसका सिग्नेचर करेगा, उसके पास जितने भी चीज़ें उन लोगों ने पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट हो या कुछ भी चीज़ें उन लोगों ने प्लांट से जो इश्यू की थी वो सारे के सारे सबमिट करेगा और बाद में वो काम देखेगा जो टेक्नीशियन है वो उसको काम के अंदर सेटिस्फाइड है तो वो परमिट को क्लोज करेगा। ठीक है, जब परमिट क्लोज हो जाता है उसके बाद वो परमिट के ऊपर आप दोबारा काम नहीं कर सकते। फिर से मान लो कि वही जगह पे आपको काम करना हो तो फिर से आपको परमिट लेना पड़ेगा। लेकिन ऐसे काम बहुत ऐसे होते हैं जो एक्सटेंडेड होते हैं कि आज भी करना है और कल भी करना है, परसों भी करना है, तरसों भी करना है। तो वैसे केसेस के अंदर आपको स्पेशल परमिशन लेना पड़ता है और आपकी परमिट को रिन्यू करना पड़ता है। तो उसकी परमिशन कौन इश्यू करता है? परमिट रिन्यू का सेफ्टी डिपार्टमेंट। सेफ्टी डिपार्टमेंट आपको अनुमति देता है कि हाँ, आप काम को एक्सटेंड करने के लिए इतना अवधि, आपको इतना समय दिया जाएगा, तो आप एक्सटेंडेड टाइप के अंदर काम कर सकते हो, लेकिन जो टाइम तय किया गया है उसके बाहर आप काम नहीं कर सकते। तो यहाँ पे जो है जनरल Work Permit कौन इश्यू करता है? टेक्नीशियन इश्यू करता है। ओके, बाद में second one height Work Permit. Height Work Permit यानी कि एज पर ओसास के स्टैंडर्ड 1.8 मीटर्स के ऊपर जब जब आपको काम करना है तब आपको सेफ्टी बेल्ट की लागत होगी, आपको सेफ्टी बेल्ट की जरूरत पड़ेगी, आपको लेडर की आवश्यकता होगी या आपको स्कैफोल्डिंग की जरूरत पड़ेगी। तो वैसे केसेस के अंदर आपको हाइट Work Permit लगता है। अभी ये हाइट Work Permit है, वो हाइट Work Permit के ऊपर क्या होगा, वो इश्यू कौन करेगा, वो बहुत ही बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। जो आपका रिस्पेक्टिव प्लांट का जो इंजीनियर केडर का जो बंदा है वही रिस्पॉन्सिबल है ये परमिट इश्यू करने के लिए। टेक्नीशियन यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट टेक्नीशियन का होगा नहीं इश्यू करने के लिए। हाँ, डेफिनेटली टेक्नीशियन का इन्वॉल्वमेंट होगा, लेकिन वो चेकलिस्ट भरने के लिए।
चीज़ें का जो भी चीज़ें लगती है वो चीज़ें वहाँ पे वो आपको प्रोवाइड करेगा। सेफ्टी पीपीज होगा या इक्विपमेंट्स होंगे या कुछ भी वगैरह वगैरह, जितने भी चीज़ें वहाँ पे काम पे लगती है वो प्रोवाइड करने के बाद वो उसको चेकलिस्ट फिलअप करेगा। लेकिन परमिट इश्यू कौन करेगा? परमिट इश्यू इंजीनियर या इंजीनियर के ऊपर के लेवल का जो भी बंदा है वो करेगा। ठीक है, इश्यू इंजीनियर तो डेफिनेटली रिसीव भी कौन करेगा? इंजीनियर कैडर का बंदा ही रिसीव करेगा। जो परफॉर्मर होगा वो बाद में सारे के सारे चेकलिस्ट को देखेगा, जो चीज़ें आवश्यक चीज़ें हैं उसकी नोट करेगा, उसके अलावा कोई और चीज़ लगती है वो उन लोगों को बताएगा, वो चीज़ें वो वहाँ पे लेके आएंगे, उन लोगों को हैंड ओवर करेंगे। Then after सारे के सारी उसकी डिमांड्स फुलफिल होने के बाद एक क्लियर प्लेटफॉर्म मिलता है काम करने के काम करने के लिए। जब ऐसा उसको महसूस होता है तब जाके वो परफॉर्मर उसको।